उत्तर प्रदेश में अभी हाल ही में ग्राम प्रधानी के चुनाव संपन्न हुए। ये चुनाव कहीं खुशी तो कहीं गम लेकर आए। इस चुनाव में जीत की खुशियां हारे हुए प्रत्याशियों के गले अभी भी नहीं उतर रही हैं। इसका जीता जागता उदाहरण सूबे के जनपद बरेली में देखने को मिला। यहाँ ग्राम प्रधानी की रंजिश को लेकर कल कैंट के परगमा गांव में नवनिर्वाचित प्रधान और उसकी पत्नी पर ताबड़तोड़ गोलियां दाग दी गईं। इस हमले में प्रधान की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं छर्रे लगने से उनकी पत्नी भी घायल हो गई। उन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। सूत्रों की माने तो A S P, S S P के साथ क्षेत्रीय सांसद मौके पर पहुंचे। यहां दो घंटे तक परिवार वालों ने गांव में शव नहीं उठने दिया और गिरफ्तारी की मांग को लेकर हंगामा करते रहे। हमारे सहयोगी नंदकिशोर मौर्य के मुताबिक खबर विस्तार से देखें तो कैंट के परगमा में मौजूदा नवनिर्वाचित प्रधान इसहाक रजवी पुत्र इश्तियाक रजवी अपनी पत्नी सकीना के साथ गुरुवार शाम बरेली से गांव लौट रहे थे। उमरसरिया बाग के पास प्रधानी की रंजिश को लेकर प्रधान पद के प्रत्याशी रहे मोहर सिंह, पूर्व प्रधान रतनलाल, राहुल समेत चार लोगों ने उन्हें घेर लिया। आरोप है कि उन्होंने तमंचों से ताबड़तोड़ फायर किए। ये हमलावर इतने जालिम थे कि इसहाक को सिर से लेकर छाती तक गोलियों से छलनी कर दिया। मामले में पुलिस अधिकारी का क्या कहना है, एक बार देखते हैं।
थाना कैंट के अंतर्गत ग्राम परगावा के नवनिर्वाचित प्रधान जो बत्तीस वर्ष के हैं, मोहम्मद इशाक, आज शाम को चार पाँच वादी के द्वारा बताया गया है कि चार लोगों के द्वारा इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई है। पुलिस के द्वारा घटना लोगों को गिरफ्तार करने के लिए टीम लगा दी गई है। चार लोगों में से एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है, मोहर सिंह को, और अन्य अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए प्रयास चल रहा है। मृतक के शरीर को पोस्टमार्टम के लिए भेजा जा रहा है और इसमें जो भी कड़ी से कड़ी कार्रवाई दोषियों के विरुद्ध की जाएगी।
इस हमले में बाइक सड़क पर गिर गई। इस दौरान उनके पीछे बैठी पत्नी सकीना के मुंह पैर में गोली के छर्रे लगे हैं। वारदात की सूचना पर तत्काल पुलिस सक्रिय हुई और S S P Rohit Singh Sanjawar, S P city C O और इंस्पेक्टर कैंट पुलिस टीम के साथ पहुंच गए। पुलिस ने कल देर शाम तक एक हत्यारोपी रतनलाल को भी गिरफ्तार कर लिया था। एस एस पी ने बताया कि अन्य आरोपियों की तलाश में पुलिस टीमें लगी हुई हैं। गांव में पुलिस तैनात कर दी गई है। सवाल वही है कि आखिर हमें शांति क्यों नहीं, हम क्यों एक दूसरे के खून के प्यासे बने हुए हैं? क्या प्रधानी का चुनाव दोबारा नहीं आएगा, या जो जीत गया है उसकी हमें हार क्यों मंजूर नहीं है? अगर आपने भी समाज सेवा और अच्छे कार्य किए होते तो शायद हार का मुंह नहीं देखना पड़ता। आप देख रहे हैं द दस्तक चौबीस। शुक्रिया।